एकदम एक नंबर काम हो रहा है।
हुआ है?
हाँ हुआ है काम।
है, झूठो बोलते
नहीं नहीं झूठ नहीं बोलेंगे।
काम बहुत अच्छा हुआ है पाँच सालों में और उम्मीद है कि बहुत अच्छा होने वाला है।
हम्म। आपने वोट दिया?
जी हम दिए वोट।
उंगली दिखा दीजिए। देखिए मैया सम्मान योजना।
अगर एक एक घर में सर मान के चलिए अगर पांच परिवार लेडीज है ना, पांचों को मिल रहा है, पाँच हज़ार मिल रहा है ना मंथली,
हम्म। बिना मेहनत का।
बिना मेहनत का, और क्या चाहिए।
अपने ऊपर गर्व करते हैं कि हम जहां वोट दिए हैं वो मेरी वोट सही जगह गया है।
तो हमारे जो वर्तमान विधायक यहाँ के हमारे चमरा लिंडा जी हैं, वो यहाँ के प्रत्याशी हैं और हम लोग का मतदान दिए। हम लोग खास करके हम लोग इंडिया गठबंधन के विकास के कार्य को हमसे खुश होकर हम लोग यहाँ आज मतदान किए हैं।
और हमारे इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार चमरा लिंडा भी बिशुनपुर क्षेत्र से हैं और उनका कार्यकाल बहुत अच्छा रहा।
देखिए, hemant sarkar ने इतना ही काम किया कि आज तक ना बीजेपी कर पाई है ना कांग्रेस सरकार।
लॉकडाउन में बहुत आदमी फसल था यहाँ झारखंड का आदमी।
अच्छा, अच्छा।
हाँ कोई सरकार लाने नहीं सकता, लेकिन hemant soren लाया है।
लोकतंत्र का महापर्व चल रहा है और इस महापर्व में लोग बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। और हम ये बता दें कि झारखंड में 43 सीटों पर जो है आज वोटिंग जारी है और हम इस वक्त हम जो मौजूद है ये आप देख सकते हैं कि, अ, जो बिशुनपुर विधानसभा क्षेत्र के उगरा पंचायत में है। यहाँ की स्थिति और परिस्थिति से हम जानना चाहेंगे। लोग यहाँ पर वोट देकर आए हैं, आप देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग आए हैं। आ, सबसे पहले आप, आप लोग अपना हाथ उठा दें कि वोट दिए हैं कि नहीं। देखिए, आप देख सकते हैं कि लोग जो है वोट देकर निकले हैं। वोट देकर निकलने के बाद जो है हमारे साथ मुखातिब, मुखातिब हुए हैं। क्या आपका नाम है?
जी, मेरा नाम सगीर अंसारी है।
हाँ सगीर जी, क्या लगता है किस मुद्दे को लेकर जो है आप लोग वोट देने निकले हैं घर से? क्या लगता है कि इस बार जो है आप लोगों का जो, अ, क्षेत्र का जो विकास हुआ है उसको लेकर क्या कहेंगे?
हम लोग आज जो मतदान दिए, हम लोग खास करके बेरोजगारी और शिक्षा इस सबको देखते हुए हम लोग मतदान किए। और हमारे पंचायत में, हमारा बिशुनपुर क्षेत्र में जो विकास हुआ कि नहीं, उसके संबंध में हम लोग विचार, अ, हम लोग मतदान किए हैं आज। तो हमारे जो वर्तमान विधायक यहाँ के हमारे चमरा लिंडा जी हैं, वो यहाँ के प्रत्याशी हैं और हम लोग का मतदान दिए। हम लोग खास करके हम लोग इंडिया गठबंधन के विकास के कार्य को हमसे खुश होकर हम लोग यहाँ आज मतदान किए हैं।
देखिए, विकास के कार्यों से खुश होकर जो है मतदान किए हैं। आपका क्या नाम हुआ भैया?
मुंतजिर अंसारी हुआ।
हाँ। मुंतजिर जी, सबसे बड़ी बात है कि शिक्षा, रोजगार, सड़क, नाली, कई ऐसे मुद्दे हैं और स्थानीय मुद्दे भी हैं। हालांकि हम आपको बता दें कि जितने भी यहाँ पर लोग हैं ये अल्पसंख्यक समुदाय के लोग हैं और अल्पसंख्यक समुदाय जो है एक बहुत बड़ा वोट फैक्टर भी है। बताइए कि किस तरह से ये विकास की जो, अ, रूपरेखा है वो देख रहे हैं?
विकास का रूपरेखा तो बहुत सारी दिख रहा है हमारे गठबंधन सरकार के, इंडिया गठबंधन सरकार के द्वारा। और इसमें जनहित के लिए बहुत काम अभी कर रहे हैं, जैसे मैया सम्मान योजना हुआ, बिजली बिल माफ़ी हुआ, बिजली बिल, बिजली दो सौ यूनिट फ्री हुआ, केसीसी हुआ, यानी बहुत सारी योजनाएँ हैं।
हम्म।
और हमारे इंडिया गठबंधन के उम्मीदवार चमरा लिंडा भी बिशुनपुर क्षेत्र से हैं और उनका कार्यकाल बहुत अच्छा रहा। खास करके हम लोग का सेन्हा प्रखंड में मैरिज हॉल बना, सड़क बना, बाथरूम बना, यानी शौचालय बना, यानी अनेक कार्य किए हैं हम लोग के लिए।
देखिए, मेरा ये नहीं कहना है कि आप आपने किसको वोट दिया है। आप विकास के नाम पर वोट दिए हैं, शिक्षा के नाम पर वोट दिए हैं, रोजगार के नाम पर वोट दिए हैं या स्थानीय मुद्दे को लेकर वोट दिए हैं, तो ये बड़ी बात है। इसको लेकर क्या कहेंगे?
शिक्षा तो चल ही रहा है। शिक्षा के लिए हमारे अथी ये hemant soren सरकार अभी विदेश में शिक्षा प्राप्त करने के लिए यहाँ से भेज रहे हैं। हर साल 25 का ये टारगेट था, अब तो 50 का टारगेट किए हैं। यदि सरकार हम लोग का बन जाता है इंडिया गठबंधन का झारखंड में, तो 50 से बढ़कर हो सके सब छात्र छात्राएं विदेश जाएंगे पढ़ने के लिए।
देखिए, जिस तरह से इन्होंने कहा है कि शिक्षा और रोज़गार जो है बहुत बड़ा मुद्दा है और लगातार जो है लोग लोग जो है अपने अपने बातों को रख रहे हैं और ये अल्पसंख्यक समुदाय के जो लोग हैं ये अपनी बातों को जिस तरह से रख रहे हैं। जी बताइए कि अल्पसंख्यक समुदाय की जो आ, जो सबसे बड़ी पीड़ा है वो क्या है? आपका पहले परिचय।
मेरा नाम निसार अंसारी है।
हम्म।
मेरा गांव उगरा, यही मेरा पंचायत उगरा है, गांव भी उगरा है।
हम्म,
हम लोग अल्पसंख्यक का एक मंशा जो सोच है, हम लोग का विचार है, हम लोग देखते हुए जैसे hemant सरकार जब से यहाँ आए हैं, हमारे बीच में जो तनाव एक दूसरे के बीच में था या किसी तरह का कोई अदर जो मतलब सरकार यहाँ पे बैठे उनके बीच में क्या होता था, एक दूसरे से इधर मॉब लिंचिंग वगैरह ये सब होता था। ये सब हम लोग को दिख रहा है कि अब नहीं हो रहा है।
हाँ, हाँ,
हम लोग सुरक्षा कुछ महसूस कर रहे हैं और हम लोग ये भी सरकार से और भी चाहते हैं अगर अगली बार फिर बन जाए तो हम लोग के लिए सुरक्षा ज़्यादा प्रदान करे। तो हमारे जितने भी अल्पसंख्यक है, जो भी हमारे मुस्लिम भाई हैं या तो और ये सब हैं, तो सभी के यही विचार है कि हम लोग का जो राज्य में है वो तरक्की करे, एक दूसरे से भेदभाव दूर करे, सब मिलजुल कर रहे और गांव-गांव तक कुछ शिक्षा का और ज़्यादा ये करे। हम लोग को ज़्यादा शिक्षा सुरक्षा यही दिमाग में आ रहा है। किसी को
अच्छा भैया, पहले आप जलपान किए कि पहले वोट दिए? सच सच बताइए।
पहले पहले तो वोट दिए हैं।
वोट दिए हैं। आपका क्या क्या नाम है?
नसबुल अंसारी।
नसबुल जी, क्या आपके क्षेत्र में जो है आप इन पाँच सालों में देखे हैं, क्या विकास की वो गंगा जो है बही है, या तो फिर जो है आप घर से जब निकले थे तो पहले क्या सोच कर निकले थे, किन मुद्दों को लेकर वोट करेंगे, क्या सोच कर निकले थे?
देखिए, hemant सरकार ने इतना ही काम किया कि आज तक ना बीजेपी कर पाई है ना कांग्रेस सरकार।
हम्म। अच्छा।
हर जगह देखते हैं उसका जितना भी बड़ाई करेंगे कम ही कम है। हर तरह से जल देखे, सामने सामने मतलब बोरिंग हो गया है, जल मीनार बन गया है, रोड बन गया है, इतना तक कि हर परिवार का कुछ न कुछ लाभ है।
अच्छा।
जैसे बिजली बिल माफ़ हुआ, 200 यूनिट बिजली जलाने का वो भी समझिए कि हम लोग के लिए माफ़ ही माफ़ है। तीसरी बात है कि मैया सम्मान योजना जो आ रहा है, हर व्यक्ति को, हर लेडीज़ को एक एक हज़ार महीना, यानी इतना ही तरह का इससे फ़ायदा है कि कम भी बताएं तो भी मतलब ये बहुत ज़्यादा है।
हम्म।
ये सरकार इतना हम लोग के लिए किया,
देखिए, सरकार ने इतना काम किया है, पाँच साल आपने देखा है, तो इसलिए इस मुद्दे को लेकर जो है आपने वोट करने का निर्णय किया।
निर्णय किए।
बहुत से लोग जो है नोटा का बट, बटन भी दबा देते हैं, क्या कहेंगे उनको?
नहीं, वो तो नहीं दबाता है, हो सकता है कोई वैसा गलत होगा, उसका सोच वैसे ही होगा तो करेगा, लेकिन सब आदमी इन साल चाह रहा है कि jmm को फिर से मतलब सरकार बनाए।
हम्म।
जैसे पंद्रह साल बना वो कम है, हमको लगता है लगातार ही जैसा काम कर रहा है बनते ही जाएगा।
अच्छा, स्थानीय विधायक की बात करें, स्थानीय विधायक के जो काम है वो मतलब कैसा रहा है पाँच सालों में?
देखिए, विधायक का हमारा काम तो किए हैं, लेकिन कुछ काम बाकी है।
हम्म।
जो उम्मीद करते हैं कि इस वर्ष अगर jmm के सरकार गठबंधन की बनी तो उम्मीद करते हैं हमारे सरकार से, हमारे विधायक जी से कि वो भी पूरा करेंगे। कुछ तो बाकी है, सब जब पूरा तो नहीं हुआ है सब कुछ, तो उम्मीद करते हैं कि आने वाली पाँच साल में अगर उसका हम लोग जो जीता के भेज रहे हैं गठबंधन को, वो अगर सरकार बनती है, बनाती है, तो उम्मीद रखते हैं कि हम लोग को वो कार्य भी जो बचा हो वो भी पूरा कर दें।
हम्म, हम्म। देश में जो परिस्थिति बन रही है उसको लेकर क्या कहेंगे? देश में जो परिस्थिति, अल्पसंख्यक समुदाय को लेकर जो है बातें उठ रही है, बांग्लादेशी घुसपैठियों को लेकर जो बातें उठ रही है, उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, हम लोग का जो झारखंड में बात होता है कि बांग्लादेश के आए हुए हैं, तो ये तो उतना नॉलेज हम लोग को नहीं है कि कौन बांग्लादेशी है क्या है, उनका तो कागजात ही उसको ये कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन जो सरकार इस तरह से जो जो भी आदमी कहते हैं कि बांग्लादेशी घुसपैठी है, ये है वो है, तो हम लोग की नज़र में ऐसा नहीं लगता है। और हम लोग ये चाहते हैं कि मेरा देश कब आगे बढ़ेगा, जब एक दूसरे का विरोध मतलब उस तरह से घृणा बातें छोड़े, क्या करे, देश का मुद्दा का बात करे, है नहीं। दूसरा देश का आके क्या कर रहा है नहीं कर रहा, वो काम कर रहा है कर रहा है। और हम कहते हैं हमारा जो उसका आईडी प्रमाणित करता होगा वो तो देश का ही लोग करते हैं। इसको देखे करने टाइम ये आदमी है अस्थाई कहाँ का, ये जो कहना, ये अलग तरीका होता है। संदेश जो दूसरे तरफ़ भेजता है कि नहीं, अब बांग्लादेशी घुसपैठी है, ये है, वो है, ये एक तरह का आदमी ज़्यादा बरगलाता है, माहौल को बिगाड़ता है। ये सब नहीं कोई बोले। उसका जो प्रमाणित है, जो वैसा है, जो क्या करने आया है, नहीं आया है, उसका अपना स्तर में उसको साइड किया जाए। ये सब बोलना बहुत बहुत बड़ी बात नहीं है। मेरा जो प्रशासन है या तो मेरा कानून है बहुत टाइट है, ये भी देख रहे देश का। ऐसा नहीं है कि कोई, लेकिन कहना ये गलत है कि किसी को जानबूझ के एक दूसरे का कि मुस्लिम समुदाय के लोग बांग्लादेशी को घुसाते हैं, लाते हैं, रखते हैं। मतलब मेन उद्देश्य यही टारगेट रखता है कि मुस्लिम लोग बांग्लादेशी को सो ये करते हैं, अपना यहाँ शरण देते हैं। ये सब गलत बात है, वो कोई नहीं चाहता है।
देखिए हम देखिए हमने सवाल इसलिए पूछा क्योंकि लगातार जो ये बातें उठ रही है कि जो हाँ मुद्दा उठ रही है कि जो बांग्लादेशी घुसपैठ है वो झारखंड में हो चुका है और जो लगातार जो बातें उठ रही है कि कहीं ना कहीं उसमें अल्पसंख्यक समुदाय के लोग भी जो है यहाँ शामिल है, इसलिए हमने ये सवाल उठाया।
मुद्दा उठ रही है।
देखिए लोकतंत्र का महापर्व है, एक ऐसा महापर्व है जिसमें लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं और वोटिंग का जो मताधिकार का जो प्रयोग है वो कहीं ना कहीं वो कर रहे हैं। और हम ये बात बता दें कि जो शहरी इलाके से ग्रामीण इलाके के लोग मतदान के प्रति काफ़ी जागरूक होते हैं, ये बड़ी बात है। जी आपका आ, पहले नाम बता दीजिए।
आबिद अंसारी।
आबिद जी। आबिद जी आपने वोट दे दिया?
जी।
हाँ दिखाइए। देखिए आप देख सकते हैं ये बहुत लोकतंत्र का महापर्व की ये खूबसूरती है कि लोग जब वोट देकर निकलते हैं तो अपनी उंगली को दिखाते हैं। जी बताइए कि जो विकास जो हुआ है बिशुनपुर विधानसभा क्षेत्र की हम बात करें, जो उगरा गांव है उसकी क्षेत्र की बात करें तो क्या लगता है विकास के पैमाने पर जो है ये गांव खरा उतरा है?
उतरा है, ठीक है, विकास हुआ है, पहले से बहुत सुधार हुआ है।
विकास हम्म
बिजली माफ़ हुआ, मान के चलिए के सी सी माफ़ हुआ है ना। अब मान के चलिए जो ये हज़ार रुपया लेडीज़ को मिल ही रहा है है ना, तब और सब पच्चीस सौ मिलबो करेगा जीत जाएँगे तो।
हम्म हम्म अच्छा अच्छा, क्या सोच करके जो है आप घर से निकले थे?
वोट देने के लिए।
तो वोट तो देने के लिए निकले थे, लेकिन कुछ तो मन में चल रहा होगा क्या करना है क्या नहीं है। आ, आपके घर परिवार में भी लोग हैं, वो भी सोचते होंगे कुछ कुछ, लेकिन आप जो सोच करके निकले हैं वो क्या सोचे?
विकास सही होए बस, हाँ विकास सही होए और क्या चाहिए इसमें।
विकास। हम्म। रोटी कपड़ा मकान ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें होती हैं, वो आपकी पूरी होती है कि नहीं?
पूरा होता है।
पूरा होता है। अच्छा
पूरे होते हैं।
चलिए देखिए बड़ी बात है कि इनके साथ भी जो है लोग यहाँ पर आ, वोट देने के लिए आए थे, यहाँ बूथ जो है आए और वोट दे के निकले। आपका क्या परिचय है, नाम बताइए पहले।
मकसूद अंसारी।
मकसूद जी युवा है, तो युवाओं की एक अलग सोच होती है कि कहीं ना कहीं देश के भविष्य के निर्माण में युवाओं का जो है बहुत बड़ा भागीदारी होती है।
जी। जी।
क्या सोच करके जो है आप वोट देने निकले हैं? वोट दे दिया आपने?
जी जी दे दिए वोट।
अच्छा, बहुत अच्छी बात है, बताइए।
तो यही सोच के निकले थे कि गाँव घर का जो है सो विकास हो और वोट देना ही है, नहीं देने से भी दिक्कत है, यही सोच के निकले थे।
वोट देने से दिक्कत है मतलब?
नहीं मतलब वोट नहीं देने से दिक्कत है।
अच्छा, हाँ, तो एक एक वोट कीमती है।
बहुत कीमती है, अभी बहुत मायने रखता है एक एक वोट का।
हम्म। अच्छा, बहुत से लोग जो है घर से निकलते नहीं है, बोलते हैं कि अरे वोट क्या देंगे, बाद में देंगे, बाद में देंगे, करते करते वोट ही नहीं देते हैं। क्या कहेंगे उन लोगों के लिए?
अब उन लोग के बारे में अब कैसे कहा जाए, उन लोग का सोच क्या है, हो सके कोई कमी होगा हुआ होगा।
हम्म, हम्म। इन पाँच सालों में क्षेत्र की जो विकास गाथा है उसके बारे में बताइए कि हुआ है या नहीं हुआ है। क्या लगता है कि इन पाँच सालों में नेता आते हैं, सिर्फ आके चेहरा दिखाते हैं, चले जाते हैं, या वाकई काम हुआ?
काम बहुत अच्छा हुआ है पाँच सालों में और उम्मीद है कि बहुत अच्छा होने वाला है।
हम्म। उम्मीद है कि आ, आने वाला दिन।
जी।
हम्म। चलिए, आपका क्या नाम हुआ? आपने वोट दिया?
जी, हम दिए वोट।
उंगली दिखा दीजिए। देखिए, उन्होंने वोट दे दिया। चलिए, आप बताइए कि आप कितना उम्र हो रहा है आपका?
मेरी उम्र छब्बीस साल।
छब्बीस साल हो गई? शादी भी हो गई?
जी, मैरिड हूँ।
अच्छा, बहुत कम उम्र में शादी कर लिया।
ये कम उम्र में नहीं किया हूँ मैं शादी, अच्छा उम्र में किया हूँ।
<laughs> अच्छा, अच्छा उम्र में किए हैं। हाँ, बहुत बढ़िया, बढ़िया बढ़िया बात है। कहाँ तक पढ़े आप?
मैं अभी एलेवेंथ में हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा, पढ़ाई भी कर रहे हैं, रोजगार भी, मतलब
ट्वेल्व के एग्ज़ाम पर देना है, वही मार्च या अप्रैल में।
अच्छा, क्या सोच कर के वोट दिए?
वोट मेरी अधिकार थी वोट देने का,
हम्म,
इसलिए हम वोट दान किए। और हम अपने ऊपर गर्व करते हैं कि हम जहाँ वोट दिए हैं वो मेरी वोट सही जगह गया है।
सही जवाब। क्षेत्र का विकास जो है इन पाँच सालों में देखते हैं हुआ है आपके गांव का, प्रखंड का है?
मेरी नज़रों में बहुत सा चीज़ हुआ है और बहुत सा चीज़ होगा आगे चल के। हमको ऐसा नहीं लगता है कि हम जिनके ऊपर वोट दिए हैं, हमको ऐसा नहीं लगता है कि वो आगे चल के कुछ ऐसा काम ना करेंगे, ऐसा हमको नहीं लगता है।
हो गया चलो। अच्छा,
वो हमको लगता है कि अपना शिक्षा के बारे में और भी होता है, जैसे कि बीमारी वगैरह और भी तरह तरह का उसमें हर एक तरह का वो सपोर्ट करेंगे, ऐसा हमें लगता है।
चलिए
और हम देखे भी हैं बहुत सा चीज़, हमारे जो hemant sarkar हैं वो बहुत सा चीज़ देखे हैं हम जो सपोर्ट किए हैं। खुद मेरा रहने का घर नहीं है, खुद हमें वो घर दे रहे हैं। और मेरा तो बिजली बिल नहीं है, लेकिन लोगों का तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार तक का ये बिजली बिल था।
आपके घर में बिजली
वो थे, अबू उसका वो बिल पे करते हैं, हम नहीं करते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा।
अरे मेरा ही चालीस हज़ार था।
अच्छा आपका?
जी।
हाँ।
बिजली बिल जो है ना मेरा ही चालीस हज़ार था, समझे ना।
हम्म। अच्छा।
जब वो जब माफ़ हो गया तो इससे बड़ा करना चाहिए भाई, है ना।
बहुत बड़ा क...
मेरा लिए बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, सही।
हम्म। देखा जाए तो लोन भी लेना पड़ता आपको नहीं?
हाँ, लोन भी लेना पड़ता।
उसको माफ़ करना हाँ।
अगर बिजली अगर जिससे मान के चलिए जितना सूद जब उठता है मान के चलिए, है ना, हो सकता है हमको अगर भेज देंगे जेल, है ना, अगर पकड़ा जाने से जेल हो जाते हैं कि नहीं, सो बताइए। तब तब बहुत बड़ा काम हुआ है।
हम्म बात सही बोले, बहुत बड़ा काम हुआ है। और ये एक देखा जाए तो सरकार की महत्वाकांक्षी योजनाओं में से ही है बिजली माफ़ी भी, है ना?
हाँ, बिजली माफ़ी वो भी बहुत बड़ी बात है।
मैया सम्मान योजना। हम्म।
अगर एक एक घर में सर मान के चलिए अगर पांच परिवार लेडीज है ना, पांचों को मिल रहा है, पाँच हज़ार मिल रहा है ना मंथली,
हम्म हम्म। बिना मेहनत का।
बिना मेहनत का। और क्या चाहिए, और क्या चाहिए, बस सीधी सी बात।
और क्या चाहिए? सही बात है, बिना मेहनत का अगर पैसा मिल जाएगा ना तो बहुत बड़ा बात है। और हाँ, और सबसे बड़ी बात ये है कि देखिए यहाँ पर बुजुर्ग मतदाता भी यहाँ पर है। आ, दादा वोट दे दिए?
हाँ दे दिए हैं वोट।
हाँ।
हाँ, मेरा नाम करीम अंसारी।
करीम जी, हाँ।
हाँ,
क्या कहेंगे करीम जी?
क्या कहेंगे, बहुत वोट दिए अपना मतदान और दिए सोच के कि हमारे जो वोट दिए वो बहुत बढ़िया है विधायक।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो जो हम वर्तमान परिस्थिति में ये देखें, जो उगरा पंचायत है, उगरा गांव है, क्या लगता है ठीक काम हुआ है?
ठीक एकदम एक नंबर काम हो रहा है।
हुआ है?
हाँ, हुआ है काम।
है, झूठो बोलते हैं।
नहीं नहीं, झूठ नहीं बोलेंगे, हमको का उससे दिक्कत है, नहीं होता नहीं कह देते।
हाँ।
हुआ है काम।
अच्छा, गांव में लगता है हाँ बच्चा लोग सब पढ़ लिख रहा है?
हाँ, विकास हुआ है। सब पढ़ रहा लिख रहा है।
पढ़ रहा है कि वो लोग चल गए दुबई?
नहीं नहीं, कहाँ जाएगा दुबई, सब यहीं पढ़ रहा है।
हम तो देखते हैं कि सब आलू सब, सब ये समुदाय के जो लोग हैं उसके बच्चे लोग सबको भी दुबई भेज देता है।
नहीं, जहाँ जहाँ है, जहाँ जहाँ फसल था उसको hemant soren जाके ले लाया तो कहाँ फसलें देगा फिर।
हाँ।
हाँ।
अच्छा।
विदेश में कितना फसल था सबको hemant soren ले लाया।
हम्म।
लॉकडाउन में बहुत आदमी फसल था यहाँ झारखंड का आदमी।
अच्छा अच्छा।
हाँ, कोई सरकार लाने नहीं सकता, लेकिन hemant soren लाया है, काहे भुलाएगा उनको।
हम्म।
ये सरकार है ना, और कोई जाति को भी नहीं देख रहा है,
हाँ।
हाँ, आपका क्या नाम हुआ?
समझ रहे हैं। उन्होंने संसारी हाँ दे दिए।
वोट दे दिए? हम्म। हाँ, क्या बोल रहे थे?
हाँ, यही बोल रहे थे, जैसे ये सरकार है कोई जाति पाति को नहीं देख रहे हैं, समझ रहे, सबको एक देख रहे हैं, समझ रहे हैं ना।
हम्म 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 हम्म
इसलिए कि बहुत सा सरकार जाति ऐसा जात है वैसा जात है, इस इस सरकार से जाति नहीं देख रहे हैं।
हम्म
जैसे मैया योजना है सब सबको दे रहे हैं पैसा एक एक हज़ार डाल रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म। आगे क्या लगता है कि जो विकास हुआ है और होने वाला है?
हो होगा एकदम विकास होगा।
हम्म।
हाँ एकदम विकास होगा। ये सरकार रहेंगे एकदम विकास होगा।
दबीन जुबान से नहीं ना बोल रहे हैं।
नहीं नहीं दबिंग दिमाग नहीं बोल रहे हैं एकदम सही बोल रहे हैं।
हम्म।
सही बोल रहे हैं। इसके बिजली बिल अथी ये बिजली अथी था माफ़े कर दिया। जिसका जिसका लोन था वो माफ़े कर दिए।
मैया
मैया योजना मिल मिल ही रहा है।
हम्म।
तो और क्या चाहिए हम लोग को?
सुबह कितना बजे निकले थे?
सुबह सुबह हम लोग तो वही दस साढ़े दस बजे निकले हैं।
झूठ बोल रहे हैं।
सही बोल रहे हैं झूठ नहीं बोल रहे हैं।
हम्म।
<laughs> सही बोल रहे हैं दस साढ़े दस बजे निकले। नहीं इन लोग इन लोग इन लोग निकले हैं हम नहीं निकले हम जो निकले वही बोलेंगे हम।
सुबह सात है? अच्छा दस बजे निकले हैं।
हाँ हम दस बजे निकले।
क्या आप कितना बजे निकले थे?
सात बजे हम निकले थे हम लोग। सात बजे यहाँ बूथ पहुँच गए थे।
सुबह सात बजे।
हाँ सुबह सात बजे।
अरे बाप रे, तब तो बूथ का तालवा खुला था।
हाँ ताला खोल रहा था ठीक है आ गया था वो लोग।
हम्म।
हाँ छः बजे वो लोग चालू कर दिया था। वो लोग आ गया।
देखिए ऐसा भी वोटर है जो बूथ जो है वो खुला भी नहीं कि वो पहुंच गए।
हाँ हाँ
आज जब ताला खुल रहा था ना तब ये पहुंच गए।
हाँ हाँ
तो सोच लीजिए कि यहाँ के वोटर कितना जागरूक है।
हाँ
बहुत बहुत सवाल सलाम है आपको।
यहाँ हम लोग यहाँ प्रतिशत वोट प्रतिशत बढ़िया रहता है हर बार।
ठीक है। हाँ
अच्छा, वोट परिसर ठीक रहता है हर बार।
बढ़िया अस्सी एट्टी एट्टी परसेंट कभी कभी हो जाता है।
हाँ।
पिछले बार कितना हुआ था भैया?
पिछले बार एटी फाइव एटी फाइव हो गया था अगला बार।
एटी फाइव।
हाँ।
हम्म
और अब हमको लगता है जैसे आठ सौ यहाँ मतदाता हम लोग का टोटल, उसमें हमको तो साढ़े छः सौ, सवा छः सौ वोट हो चुका है अभी तक।
हम्म हम्म। हो चुका है।
हाँ।
अच्छा, अभी चल ही रहा है।
चल ही रहा अभी।
हम्म, तो बहुत खुशी की बात है। देखिए, हम ये बिशुनपुर विधानसभा क्षेत्र के जो उग्रा पंचायत है, ये जो गांव है, यहाँ से हम ग्राउंड रिपोर्टिंग, ये रियलिटी हम देखें और जो अल्पसंख्यक समुदाय के लोग हैं उनसे जुड़े और लोगों से ये जानकारी लिए कि वो जब घर से निकले तो घर से निकलने के साथ ही जो है किस मुद्दे को लेकर जो है वो वोट करेंगे, क्या सोच करके जो है वो वोट करने निकले हैं। तो इन तमाम मुद्दों पर इन लोगों से राय विचार लिए तो ये समझ में आया कि जो वर्तमान सरकार है वो सरकार की जो है वो कहीं ना कहीं वो विकास कार्यों से वो लाभान्वित हो रहे हैं, इसलिए जो वो घर से निकल कर जो है वोट करने निकले हैं। हालांकि ये गुप्त मतदान है, वो आ, किसे वो उन्होंने वोट किया है, लेकिन जिस तरह से उन्होंने बताया है कि इस विधानसभा क्षेत्र में विकास की जो लहर है, विकास की जो गंगा है, कहीं ना कहीं बही है, तो ये बड़ी बात है। तो बिशुनपुर विधानसभा क्षेत्र के उगरा पंचायत से GN BHARAT के लिए मैं मोहन कुमार।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।